प्रिय दर्शकों, अभी तक आपने जाना कि शनि किस प्रकार से कर्क लगन में अष्टम भाव तक अपना प्रभाव डालते हैं। आज हम आपको इस प्रोग्राम में जानकारी दे रहे हैं कि शनि कर्क लगन में नवम भाव में गुरु की मीन राशि में अपना क्या प्रभाव दिखाते हैं। दर्शकों, कर्क लगन में गुरु की मीन राशि के अंदर शनि की तासीर, शनि का स्वभाव, शनि की जो नेचर होती है उसमें बहुत परिवर्तन आता है। हालांकि शनि एक बहुत ही क्रूर और हठी ग्रह है, लेकिन यहाँ पर शनि थोड़ा सौम्य बन जाता है। गुरु की कृपा से, गुरु के घर में बैठने से शनि की आध्यात्मिक शक्ति कई गुना बढ़ जाती है, वो थोड़ा सा सात्विक हो जाता है। यहाँ पर गुरु की राशि में, मीन राशि में शनि के प्रभाव से व्यक्ति के जीवन में एक योग की भी एक उत्पन्न होता है, एक योग उत्पन्न होता है, इसे आध्यात्मिक धर्म कर्माधिपति योग कहा गया। ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा धार्मिक प्रवृत्ति का बन जाता है, आध्यात्मिक प्रवृत्ति का बन जाता है। वो शनि की क्रूरता को छोड़कर बृहस्पति की आध्यात्मिकता की ओर आगे बढ़ना शुरू कर देता है और ऐसा व्यक्ति मठाधीश भी होता है, मंदिर गुरुद्वारों का स्वामी बन जाता है, बड़े-बड़े धार्मिक संस्थानों का स्वामी बन जाता है और ऐसा व्यक्ति मंदिर निर्माण कार्यों में भी बढ़ चढ़कर अपना सहयोग करता है। ऐसे व्यक्ति की रुचि भी बहुत ज़्यादा रहती है कि वो अपने जीवन में मंदिर निर्माण कार्य करवाए, देवालय बनाए, धर्म स्थान बनाए, धर्मशालाएं बनवाए, लोगों की सेवा करे। इस प्रकार से एक परोपकारी उस व्यक्ति की सोच बन जाती है जो उस व्यक्ति को चरम सीमा तक की सफलता भी प्रदान करती है और जनता के अंदर ऐसे व्यक्ति को लोकप्रियता भी प्राप्ति होती है। दर्शकों, शनि यहाँ से अपनी तीसरी दृष्टि से लाभ भाव में शुक्र की वृषभ राशि को देख रहे हैं, जहां से उसकी लाभ आमदनी में निरंतर वृद्धि होती चली जाती है। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में रंग से राजा भी बन जाता है। उसको जीवन में अभूतपूर्व सफलता और जीवन में यश की प्राप्ति होती है। उसकी दैनिक आमदनी के जो स्रोत होते हैं वो कई होते हैं। इस प्रकार का व्यक्ति कई प्रकार के व्यापारों से अपने जीवन में धन की प्राप्ति करता है। उसका कोई एक व्यापार नहीं होता और जो भी उसका व्यापार होता है वो बहुत बड़े लेवल का होता है, बड़े स्तर का होता है, जिससे वो व्यक्ति बहुत एक धनवान बन जाता है और अपने जीवन का एक बहुत बड़ा हिस्सा, अपनी कमाई का हिस्सा, धन का, धन का जो क्षेत्र है वो बहुत बड़ा होता है, उसमें से काफ़ी हिस्सा वो धर्म कर्म पर भी लगाता है। दर्शकों, शनि यहाँ से अपनी सप्तम दृष्टि से तीसरे भाव में बुध की कन्या राशि को देख रहे हैं, जो इसके पराक्रम को कई गुना बढ़ा देती है। इस व्यक्ति के जीवन में उसको भाइयों का श्रेष्ठ सुख मिलता है। उसका जो छोटा भाई होता है वो उसके लिए बड़ा आज्ञाकारी पुत्र के समान होता है, उसको जीवन में पिता के समान दर्जा देता है और ऐसा व्यक्ति भी अपने छोटे भाई को बहुत ही पुत्र के समान उसको आशीर्वाद देता है और उसकी पूरी देखरेख करता है। यह दृष्टि स्वयं व्यक्ति के लिए, उसके पराक्रम के लिए, उसके भाई के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दर्शकों, शनि यहाँ से अपनी दसम दृष्टि से षष्ठ भाव में गुरु की धनु राशि को देख रहे हैं, जो व्यक्ति को शत्रुओं के बीच में भी आदरणीय बना देती है। ऐसा व्यक्ति शत्रुओं में पूजनीय और आदरणीय होता है। ऐसा व्यक्ति जीवन में एक अपनी महत्वपूर्ण पहचान बनाता है। उसके अंदर एक ऐसी गजब की क्षमता होती है कि दो लड़े हुए व्यक्तियों को, दो आपस में जो व्यक्ति लड़ रहे होते हैं, उन दोनों को शांत करके उनको आपस में उनके हाथ मिलवा देता है। तो यानी इस व्यक्ति के अंदर इतनी कला होती है कि शत्रुओं को आपस में कैसे मिलाना है, शत्रुओं के अंदर से मन से नफरत कैसे समाप्त करनी है, ये कलाकारी उसके अंदर बहुत ज़्यादा होती है। इस कारण भी ऐसा व्यक्ति समाज का बड़ा प्रेमी बन जाता है और समाज के लोग उसको बड़ा आदर सम्मान करते हैं। ऐसे व्यक्ति को अपने मामा परिवार से भी विशेष आशीर्वाद की प्राप्ति होती है। दर्शकों, जिस व्यक्ति का शनि नवम भाव में हो, ऐसे व्यक्ति को कर्क लगन में निश्चित रूप से धर्म कर्म का ज़्यादा ज़्यादा पालन करना चाहिए, धार्मिक गतिविधियों में हमेशा हिस्सा लेना चाहिए और सबसे बड़ी बात अपने पिता का आशीर्वाद लेना चाहिए।